स्वागत है आपका मेरे YouTube channel kitchen star Pooja में। मैं हूँ पूजा। आज मैं लाई हूँ रसमलाई जैसी दिखने वाली एक नई मिठाई, जो बिना गैस जलाए मैं बना के दिखाऊँगी। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस करिए, जिससे मेरी नोटिफिकेशन आप तक जाए। और लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। ये मैंने पनीर घर पे बनाया था, आप चाहें तो मार्केट का भी ले सकते हैं, मगर मैंने घर पे ही बनाया था इसे। और इसे देखिए मैं इस तरीके से सॉफ्ट कर रही हूँ। इसे जो है कि हम छेना जैसे बनाते हैं तो अच्छे से उसे मसलते हैं, इस तरीके से नहीं मसलना है, बस इसे सॉफ्ट करना है। तो मैंने इस तरीके से कर लिया है। अब मैं इसमें कुछ चीज़ें ऐड करूँगी, तो आप देखिए मैं इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर ऐड कर रही हूँ, जिससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। और ये मैंने चीनी का पाउडर पहले से ही बना के रखा हुआ था, तो मैं इसे एक चम्मच मैंने डाल दिया है, आधा चम्मच और ले लिया है। टोटली ये डेढ़ चम्मच है, इसे ज़्यादा नहीं डालना है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ केसर के थोड़ा सा धागे, जो मैंने पहले ही थोड़े से हल्के गर्म दूध में मैंने केसर भिगो के रखे हुए थे, तो इसका जो है थोड़ा सा मैंने डाल लिया है, बाकी का हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। और इसे इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेना है। और चीनी जो है बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, नहीं तो ज़्यादा मीठा हो जाएगा, तो इसीलिए सिर्फ डेढ़ चम्मच ही यूज करना है। तो इसे देखिए इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लिया है सारी चीज़ों को और ये मिक्स हो गया है। अब मैं इसमें थोड़ा सा डालूँगी फूड कलर, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हो। मैंने इसमें थोड़ा सा फूड कलर डाल लिया है और इसे देखिए कलर बहुत ही प्यारा आ रहा है। और सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें बिल्कुल घी का इस्तेमाल नहीं करना है, बिना घी के बनेगा। तो देखिए इसमें मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसे स्मूथ कर लेना है कि अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो ये सॉफ्ट हो चुका है। अब इस तरीके से मैं छोटी-छोटी जो है बॉल्स बना लूँगी और सॉफ्ट है। तो देखिए इस तरीके से मैं बॉल बना ली हूँ और इस तरीके से एक एक करके रख दूँगी। और ये बहुत ही सॉफ्ट बना था, तो आप भी एक बार ज़रूर इसे ट्राई करिएगा। इसी तरीके से मैंने सारे बॉल्स रेडी कर लिए थे। अब मैंने ले लिए हैं ब्रेड। तो ब्रेड मेरे पास जो है बहुत छोटे वाले थे, आप जो है बड़े वाले ब्रेड का इस्तेमाल करिएगा, मगर मेरे पास छोटा था। ये सबसे छोटा साइज़ होता है ब्रेड का, तो वही था ये। तो इस तरीके से कट करके जो इसका कॉर्नर था मैंने निकाल लिया था, तो आपको भी ऐसे ही निकाल लेना है। आप इसकी जगह पर जो मिल्क ब्रेड आता है वो ले लीजिएगा, बहुत ही अच्छा बनेगा। और इस तरीके से दूध में डीप करते हुए जो है इसका जो दूध है निकाल लेना है और इसमें एक दे के बॉल और इस तरीके से जो है कि अच्छे से कवर कर लेना है। कवर करके और इसको एकदम बॉल जैसे बना लेना है। तो देखिए इस तरीके से मैं बना ले रही हूँ और बहुत ही आसानी से बन भी जाता है। और देखने में आप देख सकते हैं एकदम रसगुल्ले जैसा बन रहा है, देखने में वाइट वाला जैसे होता है रसगुल्ला, तो उसी तरीके से बन रहा है। तो देखिए इसी तरीके से फिर से बना के दिखाती हूँ। इस तरीके से फिर से एक बॉल लेना है और कवर कर लेना है। और जो इसमें जो दूध है जो हम डिप कर रहे हैं ब्रेड, उसको अच्छे से दूध निकाल लेना है कि उसमें दूध नहीं रहना चाहिए।
तो देखिए इस तरीके से बॉल रेडी है। इसी तरीके से आपको सारे बॉल्स रेडी कर लेने हैं और तुरंत बनाइए इसे और तुरंत खाइए। सबसे ख़ास बात मुझे यही लगती है कि आप इसे बनाइए और थोड़ी देर के लिए इसे फ्रिज में रख दीजिए ठंडा होने के लिए। अगर आप ठंडा खाना चाहते हैं, नहीं तो आप तुरंत बना के तुरंत खा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप बनाइए, घंटों रखिए और फिर खाइए। और देखिए इसी तरीके से सारे मैंने बॉल्स रेडी कर लिए हैं। करने के बाद अब मैं दिखाऊँगी कि आगे क्या करना है तो हमारे साथ वीडियो में आप बने रहिएगा। वीडियो को स्किप मत करिएगा, नहीं तो आपको कैसे पता चलेगा कि ये रेसिपी कैसे बनी हुई है बिना गैस जलाए। तो इधर देखिए सारे बॉल रेडी हैं और मैंने ले लिया है एक कप दूध, जो अच्छे से इसको गर्म कर लेना है। और इसे मैंने देखिए केसर के जो धागे वाला दूध था वो भी डाल लिया है। ये मैंने ले लिया है ताज़ी मलाई, जो हम दूध गर्म करते हैं और रख देते हैं फ्रिज में तो आपको पता है कि अच्छी खासी मलाई निकल जाती है तो वही है। ये चार चम्मच दूध की मलाई थी और इसमें मैं डेढ़ चम्मच इसमें भी मैं जो है चीनी का पाउडर डाल रही हूँ और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है कि जैसे मलाई है थोड़ा सा होता है ना कि जैसे कि मतलब इसमें परत सी पड़ी रहती है तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो ये स्मूथ हो जाएगा। तो देखिए इस तरीके से एकदम स्मूथ हो गया है और इसको भी मैंने इसमें ऐड कर लिया है और अच्छे से देखिए मिक्स करके दिखा रही हूँ। तो अभी आपको देखने में लग रहा होगा कि एकदम प्लेन सा दिख रहा है, कैसा लगेगा? तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा और थोड़ा सा इसमें मैंने फूड कलर डाल लिया है और अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो देखिए आप फ्रूट कलर डाल सकते हैं, अगर आप चाहें तो फूड कलर स्किप भी कर सकते हैं। और इसमें मैंने थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल लिया है और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेना है, क्योंकि इलायची का फ्लेवर रहेगा तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अगर आप चाहें तो यहाँ पे आप मिल्क पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं और मैंने मिल्क पाउडर इस्तेमाल इसलिए नहीं किया है क्योंकि मैंने मलाई का जो है, मलाई फ्रेश मलाई इस्तेमाल किया था। और इधर देखिए मैं सर्व कर रही हूँ और इसमें थोड़ा सा मैंने जो है कि पिस्ता डाल दिया था और कितना अच्छा देखिए देखने में लग रहा है तो इसी तरह से सर्व कर देना है। और तुरंत ये ना क्या करेगा कि सोख लेगा और इसको आप ठंडा होने के लिए चाहें तो फ्रिज में रख सकते हैं, नहीं तो आप तुरंत इसे खा सकते हैं। तो मैंने इसे फ्रिज में नहीं रखा क्योंकि इसको मैं मुझे तुरंत ही सबको देना था बना के तो मैंने फ्रिज में नहीं रखा। और आपको मैं इसे कट करके दिखाऊँगी तो आप अंदर से देखिएगा कि कितना अच्छा बना हुआ है। देखने में इतना अच्छा लग रहा है तो सोचिए खाने में कितना अच्छा लगेगा। और मुझे सबसे अच्छी बात ये लगती है कि खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आपको मतलब इसको तैयार होकर थोड़ी देर के लिए रखना है तो इसको बॉल्स जो है अलग बना के रख लीजिए। और जो इसका मिल्क है जो हमने बनाई है उसको क्या करना है अलग रख लीजिए। और जब किसी को खाने के लिए दीजिए तुरंत आप बॉल्स डालिए और उसके ऊपर ये जो हमने मिल्क रेडी किया था कलर वगैरह डाल के इसको आप डालिए। तो आप देख सकते हैं अंदर से कितना स्मूथ है और सॉफ्ट बना है। और वाकई बता रही हूँ बहुत ही यम्मी बना था। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट।